तो गैस इस वीडियो में बताने वाले हैं आप अपने फिक्सल लेब में इस तरह का निव कस्टम फोन डाउनलोड करके एड़ करना चाते हैं तो गैस इस वीडियो को एंड तक दखिए और गैस एंड तक दखने के बाद आप भी अपने फिक्सल लेब में इस तरह का निव कस एड़ कर सकते हैं तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक दखिए चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो गाइस सबसे पहले आपको अपने हॉम स्क्रीन में गूगल को आपैन कर लेना है और गाइस आपैन करने के बाद आपको यहां सर्च कर देना है कुश्टम फॉन तो गाइस यहां आपको सर्च कर देना है कुश्टम फॉन सर्च करने के बाद यहां आपको इस तरह का वेबसाइट देखनी को मिलेगा तो गाइस यहां से आपको दूसरा वाला वेबसाइट में क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद गाइस यहां आपको इस तरह का फॉन कर देता हूं गैस क्लिक करने के बाद यहां इस तरह का आपको फॉंट देखने को मिलेगा तो गैस यहां से आप किसी भी फॉंट को डाउनलोड कर सकते हैं तो गैस डाउनलोड करने के लिए आपको साइड में इस तरह का डाउनलोड का ओप्सन मिलेगा तो गैस आपको उसमे यहाँ से आप इस तरह से side में download का option मिलेगा, उसमें आपको click करके आसानी से download कर लिजेगा तोguy yeah, download करने के बाद आपको back आना है, और by guys, यहाँ पर आपको file manager में click कर दना है click करने के बाद guys, यहाँ आपको एक option मिलेगा file का उपर में, तो उसमें आपको simply click कर दना है और आपको एक file बना लेना है बनाने के लिए आपको यहाँ side में एक option मिलेगा three dot का उसमें आपको simply click कर देना है और आपको carrot folder में click कर देना है click करने के बाद guys यहाँ आप अपना file का नाम डाल देना है आप font इसमें रखना चाते हैं तो guys file का नाम font ही रख देना है तो मैं यहाँ डाल देता हूँ new font तो guys आपको भी इस तरह से यहाँ name डाल देना है डालने के बाद आपको ok में click कर देना है click करने के बाद guys आपका यहाँ file इस तरह से बन जाएगा देखिए guys यहाँ इस तरह से new font file बन गया है तो गाइस बनने के बाद आपको यहां वाच में क्लिक कर दना है यहां आपको एक option मिलेगा download का उसमें आपको simply click कर दना है क्लिक करने के बाद guys यहां आप जो phone download किये हैं यहां आपको देखने को मिलेगा तो simply आपको उसमें क्लिक करदना है जो आप phone download किये उसमें क्लिक करदना है and guys आपको नीचे में एक option मिलेगा move का तो simply आपको move में क्लिक करदना है क्लिक करने के बाद आपको यहां एक option मिलेगा internal side storage उसमें क्लिक करदना है क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है और आप जो फाइल अभी बना है उसमें आपको क्लिक कर दना है क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक option मिलेगा पेस्ट करने का उसमें आपको क्लिक कर दना है क्लिक करने के बाद इस तरह से यहां पेस्ट हो जाएगा तो guys होने के बाद आपको उसमें क्लिक करदाना है फॉंड में और guys यहां आपको एश्ट्रेग हैर में क्लिक करदाना है क्लिक करने के बाद इस तरह से यहां फाइल बन जाएगा तो guys इस तरह से यहां आपको क्लिक करदाना है और एश्ट्रेग हैर में किलिक करके यहां फाइल इस तरह से बना लेना है तो गैस इस तरह से यहां फाइल बनाने के बाद आपको सिंपली बैक आ जाना है बैक आने के बाद गैस यहां आपको फिक्सल लेप ओपेन करना है और गैस ओपेन करने के बाद यहां आपको इस तरह का open हो जाएगा और गैस यहां आपको ए वाला section में आना है और गैस यहां आपको font में click करना है click करने के बाद guys यहां आपको my font का option मिलेगा उसमें आपको simply click कर देना है and guys यहां आपको file का option मिलेगा उसमें आपको click कर देना है यहां आपको अपना जो file बनाए वो आपको यहां देखना है यहां आप new font बनाए उसमें आपको click कर दना है click करने के बाद guys यहां आपको file में click कर दना है and guys यहां आपको नीचे में एक option मिलेगा add directly उसमें आपको click कर दना है किलिक करने के बाद गाइस यहां इस तरह से फॉन्ट एड़ हो जाएगा तो गाइस इस तरह से यहां आसानी से फॉन्ट एड़ कर सकते हैं तो गाइस वीडियो अगर अच्छा लगे तो गाइस वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि इस चैनल में इसी तरह का वीडियो आपको देखने को मिलेगा तो मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई